नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं हर्याना CET में हुए नई संशोदनों के बारे में वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो किसी CET की अधि सूचना में संशोदन होगा CET स्कूर में सामाजिक आर्थिक मानदंड के 5 प्रतिशत अंग जुड़ेंगे SSE की परिच्छा में सामाजिक आर्थिक मानदंड के 2 प्रतिशत अंग जुड़ेंगे परिवारिक आए एक लाग असी हजार रुपे तक साल आने वालों को ही मिलेंगे सामाजिक आर्थिक मानदंड के लाग CET और SSE की परिच्छा और जन्मे जन्नल को निवनितम 50 और आर्चित को 40 प्रतिशत अंग लेना ज़रूरी CET की पैतिता 3 साल होगी इसकोर बढ़ा सकेंगे अगर बढ़ा तो अगले 3 साल के लिए वैद्धे होगा अनुवव के अंकों के लिए 1,80,000,000 रुपे तक की साला ना आय बादा नहीं होगी साथ ही दोस्तों नहां दे रखा है सामाजिक आर्थिक मानतंड के लिए ये हैं शर्ते हैं परिवार के उदर्शे के लिए परिभाशा पुरुष उमीदवा, स्वेम, पिता, माता, पत्नी, आबिवाहित, बाही और पुत्तर अगर कोई अजत्त्य के लिए पंजिकर्ण कड़ाता है तो उसे परईवार पेचान पत्र आधरकार नम्मर नहीं देगा तो उसे दोगना फिस देनी होगी जिनके पास परिबार पहशान पत्त आदरकार नहीं है बेबी पंजीकरण के योगे हैं पंजीकरण के लिए हर्याना वाशियों और गेर हर्याना वाशियों को यह फीज देनी होगी लेकिन फिलाल अभी वो इसमें चेंजिस करने में लगे हुए हैं तो दोस्तों इस वीडियो में यही अपडेट आपको देनी थी इंफोमिशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें साथ ही किसी प्रिकार की अपडेट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर हमसे